लब को हिंदी में क्या कहते हैं? प्यार! और क्या क्या वर्ड? प्रेम! प्रेम का मतना पता है? क्या होता है? सल्मान गान प्रेम मतना सल्मान गान बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे एक मज़ेदार बात बता हूँ आपको हिंदी की और संस्कृत की हर वर्ड में उसका मीनिंग होता है अगर वर्ड को आप अराम से ब्रेक करके देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा प्रेम कमस फ्रॉम परम परम का मतला होता हाईएस्ट सुप्रीम उस उपर और कुछ है ही नहीं उस उपर कुछ और हो ही नहीं सकता अब बात आती है इसको experience कैसे किया जाए इसको experience करने के लिए सबसे पहली जो चीज़ आपको चाहिए सबसे पहली वो है observation और observe करने के लिए इस universe को खुद को किसी और को आपको ठहरना आना चाहिए टिकना आना चाहिए हिल करके क्या हम observe कर सकते हैं जल्दी में क्या हम observe कर सकते हैं तो जल्दी बाजी में हम पहार को कभी भी experience नहीं कर सकते हैं जैसे भी कुछ दिन पहले full moon night थी कितनों उने actual में देखा था क्या चान दिखता है reflection किसका दिख रहा है light का दिख रहा है क्या light दिखती है आर्थ के बीच में और सन के बीच में light है light travel कर रही है तो क्या वो light दिखती है यह वा पर अंधेरा दिखता है तो क्या जिसको हम light कहते हैं वो actual में darkness नहीं है जिसको हम रोशनी कहते हैं क्या वो अंधेरा नहीं है बहुत जादा हो रहा है क्या यह बात है किसी बुक में नहीं विलेगी, बड़ तेको तोड़ा सा, अगर देखोगे तो, कुछ कमाल का हो सकता है यहां से, अभी देखना क्या निकल के आएगा जैसे यह लाइट और चांद आपस में मिलते हैं, तो क्या होता है? वो लाइट जो डाकनेस थी, वो लाइट हो जाती है, और वो चांद जो नहीं था, वो हो जाता है, इसको प्यार कहते हैं, अंकल अंटी, प्यार को एक्स्पीरियंस करने के तीन रास्ते हैं, एक रास्ता यह है, कि तू ही तू है, अगर लाइट इस सच को देख ले, अगर तो अकेला भटक रहा हूं। लाइट अगर प्यार के बारे में एक्सप्रेस करेगी तो कैसे करेगी। लाखों किलोमेटर तक, अकेला भटकता रहा। मेरा होना न होना बराबर था। जिन्दगी मौत से भी बत्तर थी। मुझे ये तक नहीं पता था कि मुझे में लाइट है। मैं लाइट हूं। लेकिन मुझे में लाइट है ये मुझे नहीं पता था। पर तेरे सामने आते ही, मैं लाइट हो गया। मैं जल उठा। मेरे में जान आ गई। तू नहीं, तो मैं नहीं। तू नहीं तो मैं कहां हूँ, मैं क्या हूँ तो तेरे होने की वज़े से मैं हूँ, तेरी वज़े से मैं हूँ तेरा ही तो इताई था चुश्स जितने भी पोएट कही होते है requests जो भूत ही, कही बहुत ही कई गाने आप सुनते हो, और सुन करके एकदम से कुछ होता है उनका सीक्रेट बदा रहा हूँ आप लोगों है कि वो कैसे लिखते है अभी यहाँ पर इसके बारे में मैं घंटों तक बोल सकता हूँ, और एक एक बात यहाँ पर हिट होगी, एक एक बात यहाँ पर लगेगी, क्योंकि कुछ भी जूट नहीं है, सब सच है मतलब वो लाइट उस चांद की तारीफ करते नहीं थक रहा है और वो तारीफ जूटी नहीं है वो एक चुल में जिसको हम लाइट बोलते हैं, वो डखने से है अंधेरा है उस लाइट की जिंदगी में अंधेरा है contradiction नदर आ रहा है, है ना, poetry कमाल की सुनिया आज से पहले ऐसी लाइट की जिंदगी में अंधेरा है, रोश्नी में अंधेरा है रोश्नी खुद अंधेरे में है सच या जूट है? सच है इस सच को देख पा रहे हो? रोश्नी को रोशन कौन करता है वो जिसमें खुद में कोई रोश्नी नहीं है चांद में खुद में कहां है लाइट? जब ये दोनों मिल जाते हैं तब कुछ होता है तब वहाँ पर कुछ कमाल का होता है तब वो जो अधूरा था यानि कि वो जिसको अप्चान कहते हो और ये जो अधूरा था जिसको लाइट कहते हो ये दोनों मिल करके पूरे हो लाते है तब वो लाइट उस मून की तारीफ कर रहा है वो कहा रहा है तू ही तू ही तू है तू ही तू ही तू है, तू ही तू है, एक प्यार को देखने का एंगल क्या है, तू ही तू है, दूसरा एंगल क्या हो सकता है, मैं ही मैं हूँ, यह भी प्यार है, अभी कुछ महीने पहले बारिशो का सीजन था, क्या होता है बारिशों, रेंबो होता है, रेंबो देखा है को आप rainbow कह रहे है, वह तो वर्ड है rainbow, जो आपने इसकी बुक में से पढ़ा है. बुक में फोटो देखी है rainbow यह होता है, इसमें साथ रंग होते हैं. और देखा देखते ही बोला, दिको rainbow कितना सुलबर है. इसको rainbow को देखना नहीं कहते हैं, ऐसे तो आपने चांद को भी देखा है, ऐसे तो आपने पता नहीं क्या क्या देखा है, एक्चल में तो देखा ही नहीं है, एक्चल में rainbow को देखने का मतलब क्या है, देखते रहो अराम से बैठे, देखते देखते कुछ दिखेगा, जो इस लाइट के तो कैया एह रहे नजर सही है और गलत है देखने के मना हम जो भी सहीघ नजर है जो सबसे नज़र है वही हमको प्यार तक लिए बाट采ब जो भी गलत नजर वह हम को से दूर करता है तो हमको अंदर से चोटा करती है हमको को सेल्फिश पनाती है कि दूसरों से अलग करती हम को दूसरों से लड़वाती है वो नजर यह टिपिकल इस दुनिया की सबकी नजर है So मुझे डाउट है। Sir लोग प्यार और दोस्ती बहुत कन्फीज होते हैं Mr. प्यार और दोस्ती प्रम क्या होते हैं किसी के साद में आपके अची ट्यूूरinizi है ऋ लड़का भी हो सखता लड़की भी हो सकति है बड़ा भी हो सकता है तो दोस्ती किसी से भी ईसकती है जैसी दोस्ती जब टक है तब-टक सब कुछ बहुत बढ़िया होता है बताना अ Nederland के मैं बताना अपने इसको हम क्या बोल रहें प्यार है अरे तक्टू प्यार है कमिट्मेंट को हम प्यार समझे है कमिट्मेंट प्यार होता है क्या अरे पागल हो क्या इतना अकल नहीं है कि कमिट्मेंट मतलब क्या हम कह रहे है कि सिर्फ तू मेरा है मैं तेरी हूँ यह commitment practical है क्या किसी और को देखो के तो कुछ होगा नहीं क्या अंदर होगा लेकिन जूट बोलेंगे नहीं यह नहीं हो रहा है क्या नाटंकिया चल रही है तो दोनो नाटंकिया करेंगे तो छुप करके उदर देख रहा होगा और फिर confused हो जाएंगे इस confusion को हम प्यार समझते है तो that which leads to confusion that which leads to conflict is not love प्यार मोबद की बाते हैं प्यार तो कहीं है यह नहीं commitment है और commitment करते ही क्या होता है बंद जाते हैं दो लोग अपस में जहां बंद जाते हैं और अगर foundation strong ना हो तो that leads to unlimited conflicts एक दूसरे को possess करने की कोशिश करी जाएगी पहाँ पे jealousy होगी बहुत तगड़ी jealousy होगी किसी और की photo तक like कर दी तो गए हो गया का तो अब मैं क्या कह रहा हूँ क्या commitment जरूरी नहीं है जरूरी है पट किसलिए जरूरी और commitment का प्यार से क्या connection है प्यार से कोई connection नहीं है commitment का commitment किसलिए जरूरी है इस society में और को maintain करने के लिए commitment जरूरी है बट अब एक बड़ा मज़दार यहां पर angle है वो I'm not too sure अब कैसे देख पाओगे कैसे समझ पाओगे जिसको देखना आता है जिसकी नजर सही है उसको सौ लोगों की जरूरत नहीं है प्यार को experience करने के लिए उसके लिए एक ही काफी है खुद को देखना है तो कितने शीशे चाहिए है खुद को देखने के लिए कि मैं ये हूँ एक काफी है या हजार चाहिए है जिसको नहीं देखना आता है उसको आप हजार शीशे भी दिखा दो नहीं देख पाएगा फुद को जैसे कुछ जानवर होते है कुछ आप इनको देखोगे कुछ पंचियों को देखोगे चुडिया उडिया ग्या करती हो जब शीशा उसको सामने आता है चोच मारने लग जाती है क्योंकि उसको देखना नहीं आता है उसको लग रहा अंदर कोई और है उसको यह नहीं पता है वो खुदी है तो उसके आगे अगर आप हजार शीशे भी ले आकर कर दोगे तब भी वो यही करेगी जिसको देखना आता है जानि कि हम लोगों को इतना तो देखना आता है कि शीशे में देखा, अरे मैं ही हूँ कितने शीशे शीशे है, एक ही काफी है ऐसे ही इसको समझ है कि प्यार क्या है, जिसने एक्स्पिरिंस किया है प्यार को इसको हजार की जरुरत नहीं है एक ही काफी है लाइट रेन्बो को देख रही है रेन्बो के अलग-अलग रंग देख रही है उन्ही रंगों में से एक लाल है, एक नीला एक पीला तो कैसे देख रही है? ये भी मैं हूँ और वो भी मैं हूँ सिर्ए मैं ही मैं हूँ यह ego वाली statement नहीं है ego में फर्क को समझ लेना मैं तुझसे अलग, यह ego है मैं ही मैं हूँ जितने रंग है वो सारे मैं हूँ जहां रंग है वो मैं हूँ सारे रंग light ही नहीं तो प्यार क्या है? खुद को जान लेना प्यार है, जो लिखा हूँ है discover yourself जो आप देख लेते हो, I am that light और उसी light में सब कुछ हो रहा है वो वाली light नहीं जो light अब आप सोच रहे हूँ आप कहीं और चले गए हूँ, मैं कहीं और हूँ I am talking about that light which is the source of everything ऐसा भी कुछ है आपर इस दुनिया में ऐसा भी एक material है जो सब में है उसी में सब कुछ हो रहा है जो इस body के अंदर से देख रहा है और जो इस body के अंदर से देख रहा है वो दो नहीं है, वो एक ही है बिल्कुर ऐसे देख सकते हो कि दो camera आपने सामने रखे होए इधर एक camera है, इधर एक camera है और जो देखने वाला है वो हर जगे है स्पेस की तरह है तो यहां से जो देख रहा है और यहां से जो देख रही है लग रहा है कि मैं यह हूँ क्योंकि यह फीमेल कैमरा है यह मेल कैमरा है कैमरा मेल और फीमेल है देखने वाला सुनने वाला, फिल करते वाला, एक्स्पिरेंस करने वाला, वो मेल फीमेल है, यह यह तो मैं खुज से ही मिल रहा हूँ, इस मिलने को पयार कहते है, अगर इस तरह से अक्शल में आप मिलो, तो, अभी एक दम से नहीं होता है, अब वाट यूँ वाँ इसको प्राक्टिकली ए कि शालक पर को लड़की दिखी उसको जाकर के बोलना शुरू करता है कि यहाल राईउ करके देखता हूं जो बंदेने बात करें तू भी मैं हूं ऐ हूं कि अब क्वतो ठेल नहीं हूं फंधो प्रपर भी मैं हूं गाल भी मैं हूं दुसरे तरफ मैं ही मैं हूँ, मेरे सिवा और कहीं कुछ है ही नहीं तो किसने किसको गाली दी, किसने किसको डाटा, किसने किसको मारा, किसने किसकी बैजज़ती करी, किसने किसकी जंड करी, कहां है ये सब, कहीं भी नहीं है, जिसे आपके जो दाथ है, अगर आपकी जीप को काट दे, क्या करते हैं? तोड़ते हो अपने दातों के? Anybody किसने तोड़ा आज था? तेरी इतनी हम्मत कैसे होई, मेरी जीप को कैसे काट पाए? गड़ते हो अपने दातों से तोड़ना चाहिए ना गल्ती करी ना अपके दातों ने पनिश करो ना उनको उनको रिलाइस कराओ ना जब तो दाथ सौरी ना बोल दे आया समझ में किस की बात हो रही है आपकी बात हो रही है दाथ के जी की बात नहीं हो रही है टॉर्चर करो ना उस दाद का, नई जी, क्यों कि दाद भी मैं हूँ, जी भी मैं हूँ, ये होता है मैं ही मैं हूँ महाँ पे अलग होने में भी प्यार होता है अब ये नी समझाएगा अलग होना प्यार कैसे हो सकता है कि तलाग प्यार है अलग हो जाएगे, ब्रेक अप कर दे, क्या ब्रेक अप प्यार है हाँ ब्रेक अप प्यार है, कैसे अगर माल लो आपके ये बॉडी है इसमें आपका बॉड़ी का कुछ पाठ है, यहां पे कुछ चोट लगी पसड़ गया है यह वाला जो पाठ है और डॉक्टर कह रहे हैं इसको काटना पड़ेगा इस हाथ को नहीं काटोगे तो पूरे बॉड़ी में जहर फेल जाएगा क्या करोगे? काटोगे या नहीं काटोगे? बट क्या नफरत से काटोगे? नफरत से उसको अलग नहीं कर रहे है, प्यार से अलग कर रहे है वह बद प्यार में अलग होना ही प्यार होता है लास्ट बट नॉट दे लीस्ट वो क्या है? एक तरफ तू ही तू है, एक तरफ मैं ही मैं हूँ एक तरफ ना मैं हूँ, ना तू है यह आईस लेवल है प्या यह कैसी नजर है जैसे एक नदी में दो अलग-अलग लहरे है एक तो नजर हो सकती है लहरों की नजर जो इस दुनिया की नजर है यहां पे दोनों लहरे किसी ना किसी को ढूंड रही है किसको ढूंड रही है कभी सोचा है कभी यह थोट आया मैंड में कि मैं इसी की तरफ अट्राक क्यों हुई मैं इसी की तरफ अट्राक क्यों हुआ बड़ा सिंपल है जी यहाँ पे जो लहर है, यहाँ पे जो लहर है, इस लहर के अंदर जो information created है जैसी फिल्में देखकर के आप बड़े होई हो, जैसी कानिया सुनकर के बड़े होई हो, जैसी भी images पड़ी हुई है उन images से मिलती जुलती कोई लहर सामने नजर आती है तो, हम उसकी तरफ खिचे चले जाते है जो अंदर images पड़ी हुई थी, उससे कोई मैठ हुआ, जैसी मैठ हुआ एक दम से स्पाक हुआ, अभेट तेरी, यह क्या है मेरे सपनों की रानी मेरे सामने है कुछ नहीं है, सपने हैं वो सारे के सारे उसका प्यार है से कुछ connection नहीं है सपने होते ही तूटने के लिए है सपने का end result क्या है तूटना ही है, और जब तूटते हैं तो बड़ा दर्द होता है कुछ भी सपने देखते रहो तो सपने देखना प्यार नहीं है जाग जाना प्यार है